दोस्तों, रंजिश webseries रिलीज हो चुकी है और आज की इस video में हम इसी webseries को रिव्यू करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए जल्दी से शुरू करते हैं रिव्यू। दोस्तों ये एक डार्क रोमांटिक सीरीज़ है और इस सीरीज़ में आपको टोटल आठ एपिसोड देखने को मिलते हैं। दोस्तों इस webseries की टाइमिंग आपको लगभग 30 से 35 मिनट की मिलेगी और इस webseries की स्ट्रीमिंग voot select पर हो रही है। दोस्तों अगर इस webseries की स्टार कास्ट की बात करें तो सबसे पहले हमें देखने को मिलेंगे Tahir Raj Bhasin, Amala Paul और Amrita Puri. सीरीज की स्टोरी आधारित है हमारे माननीय महेश भट्ट की रियल लाइफ से। इन्होंने अपनी लाइफ में क्या-क्या किया, इनकी लाइफ कैसी चल रही थी, ये कौन से साबुन से नहा रहे थे, पब्लिक इनके बारे में क्या सोच रही थी। सीरीज की स्टोरी ये दिखाने की कोशिश कर रही है। हमें सीरीज के स्टार कास्ट से जरा भी दिक्कत नहीं है। इन सब ने अपना परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा दिया है। दिक्कत है तो हमें सीरीज की स्टोरी से। सीरीज की स्टोरी कुछ नया प्रेजेंट नहीं करती है, हर जगह आप लोगों को सिर्फ बोरिंग ही फील करवाएगी। इस सीरीज से आप लोग कनेक्टेड भी नहीं हो पाएंगे क्योंकि यहाँ पर जो सीरीज की स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो है। बॉलीवुड में स्ट्रगल कर रहे काफ़ी सारे लोगों की कहानी तो आप लोगों ने देखी होगी, चाहे वो मूवीज़ में हो चाहे वो webseries में। अगर आप लोगों को इस तरह की स्टोरी ही बनानी है तो कुछ नया प्रेजेंट करना होगा, नया नहीं है तो भाई साहब इस तरह की स्टोरी भी नहीं चलेगी। जिन लोगों को ये webseries अच्छी लगी है हम उनसे पूछना चाहते हैं कि आप लोगों को इस webseries में एक्टिंग और 70s के बैकग्राउंड के अलावा क्या अच्छा लगा, ये हमें एक बार कमेंट करके ज़रूर बता देना। अगर आप लोग यंग जनरेशन के बच्चे हैं और इस सीरीज़ में आप लोग मेलोड्रामा चाहते हो तो वो आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों अब बात करते हैं इस सीरीज़ को देखना कैसा रहेगा। अगर आप लोगों के पास अभी ढेर सारा टाइम है और इस बीच आप लोग एक टाइम पास webseries देखना चाहते हैं तो इस सीरीज को आप लोग एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना। दोस्तों आज की हमारी video आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर video पसंद आई हो तो video लाइक कर दें और ऐसे ही अपडेट्स हमारे चैनल पर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें।